दुंका जैसा की नाम से पता चलता है चारो और बुलंद पहाडियों और घने जंगलों से गिरा हुआ है। यह जारकंट राज की उपराजधानी के साथ ही उसके सबसे शांदार जिलों में से एक है। दुंका की हवा में तीन राज्यों की संस्कृती का मेल है। इस शहर ने भारतिय संस्कृती की मूल लतिक्ता और पारंपरिक्ता को बनाए रखा है। लोगतंतर सरकार का ही एक रूप है जिसमें आम लोग राजनीतिक शक्ती रखते हैं और अपने चुने हुए प्रतिनिदिय के माध्यम से शाषन करते हैं। भारत में अधिकार आम आदमी को 200 साल की गुलामी के बाद ही मिल पाया है। इस अधिकार को जंता के हाथों में हर उस क्रांती वीर ने पहुंचाया जो उस समय अत्याचारी शाषन के खिलाफ खड़ा हुआ। इनी क्रांत वीरों की प्रथम जे नागरिक अपना मट डालने के लिए सक्षम है। मतदान लोकतंतर की सबसे महत्पून प्रक्रिया है जिसके द्वारा आप अपने प्रतिनीधी को चुनते हैं जो संसत में निर्ने लेते समय आपके विचारों को ध्यान में रखते हैं। अगर आपकी उम्र 18 साल या महत्पून है। जिस प्रकार पूंद पूंद से घड़ा भरता है उसी तरह करोडों की जनसंख्या वाले देश में एक वोट की महत्ता अनपम होती है। हर समाज की कुछ आम जरूरते होती हैं जैसा की साफ पानी, बिजली की उपलकता, अच्छी सड़ते तथा नियामिक व जरूरतों को आपका चुना हुआ उमीदवार आपकी आवाज बनकर सरकार तक पहुंचाता है। अगर वह प्रतिनीधी अपने किये गए वादों को नहीं निभाता है, तो आपके पास यह अधिकार है कि आगे आने वाले चुनाव में आप एक बैतर प्रतिनीधी को चुने यही तो लोगतंतर की खुबी है। पर ध्यान रहे, जितना आसान वोट डालना होता है, उतना ही मुश्किल वोट करने का निड़ने लेना होता है। जिस गती से समाज का विकास होता जा रहा है, उसकी दुगनी गती से लोग समाज की जरुरतों से दूर होते जा रहे हैं। इसके अलावा चुनावी मौसम में अक्सर कुछ असमाजिक तत्व जनता को बहला फुसला के उनके कीमती वोट पर प्रभाव डालते हैं और उन्हें मत्तान जैसी पावन अधिकार से वंचित कर देते हैं। इस चुनाव हमें अपने अधिकार का दम दिखाना होगा, एक दुमकावासी होने का दम दिखाना होगा। याद रहें अगर नेता आपका प्रदिनिती है तो आप अदलाव के प्रदिनिती हैं। 19 मही सुभे 7 बजे से शाम 4 बजे तक वोट करो और दम दिखाना होगा। कर दो आपका वोटो करता होगा।